नमस्कार दोस्तों, एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स लेक्चर सीरीज़ में आप सबका बहुत स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में Clapp Oscillators को इन डिटेल स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले तो ये पता कर लें कि जब हम कोलपिट्स ऑसिलेटर स्टडी कर चुके हैं तो Clapp Oscillators को स्टडी क्यों करते हैं। उसकी वजह यही है दोस्तों कि कोलपिट्स ऑसिलेटर में जो आउटपुट फ्रीक्वेंसी है वो स्टेबल नहीं होती। उस फ्रीक्वेंसी को प्योर स्टेबिलिटी देने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। तो इस Clapp Oscillator में एक कैपेसिटर हम एक्स्ट्रा यूज़ करते हैं ताकि इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाया जा सके। तो अगर ऑलरेडी कोलपिट्स में दो कैपेसिटर थे, एक इंडक्टर था, अगर यहाँ एक एक्स्ट्रा कैपेसिटर यूज़ करोगे तो दोस्तों यहाँ पे तीन कैपेसिटर यूज़ होंगे इन फीडबैक नेटवर्क और आपका सिर्फ एक इंडक्टर यहाँ पे यूज़ होगा। Clapp oscillator like Hartley and Colpitts, ये भी आपका एलसी ऑसिलेटर ही है, यानी जो फीडबैक नेटवर्क है उसमें आपके इंडक्टर और कैपेसिटेंस ही हैं, वहाँ पे रजिस्टर नहीं होगा। अब देखते हैं दोस्तों इसके सर्किट्स को। सर्किट्स में ये जो सेक्शन है पूरा का पूरा, ये आपका एम्पलीफायर सेक्शन है और ये जो सेक्शन है ये आपका फीडबैक नेटवर्क है। फीडबैक नेटवर्क में अगर मैं इस सी थ्री को यूज़ ना करूं तो ये बिल्कुल आपका कोलपिट्स ऑसिलेटर बन जाता है, लेकिन यहाँ पे मैंने सी थ्री एक कैपेसिटेंस है जिसको मैंने यूज़ किया है और इस सी थ्री की वैल्यू को इतना छोटा रखेंगे as compare to C one और सी टू कि जो फ्रीक्वेंसी अनस्टेबिलिटी का इशू है वो दूर हो जाएगा। ठीक है, तो बात करते हैं जो हमारा ये एम्पलीफायर है, इस एम्पलीफायर का आउटपुट इस फीडबैक नेटवर्क के इनपुट में चला जाता है, जैसे बाकी के ऑसिलेटर्स में जाता है, तो यहाँ पे चला गया। अब फाइनली फीडबैक नेटवर्क का जो आउटपुट है वो आपका सी टू के अक्रॉस रहता है, ये कोलपिट्स ऑसिलेटर्स में हमने देख लिया था। तो ये जो टर्मिनल है ये आपका फीडबैक नेटवर्क का आउटपुट टर्मिनल है, जहाँ से वी एफ पोटेंशियल मिलता है और वो पोटेंशियल दोस्तों हम इस एम्पलीफायर के इनपुट टर्मिनल में डाल देते हैं। एम्पलीफायर आपका कॉमन अमीटर कॉन्फ़िगरेशन का है, तो इनपुट टर्मिनल आपका बेस टर्मिनल होगा और आउटपुट आपका कलेक्टर टर्मिनल होगा। तो ये हमारा कपलिंग कैपेसिटर है, ये हमारा ब्लॉकिंग कैपेसिटर है, R one R two biasing resistance है, जिससे ये ट्रांजिस्टर हमेशा एक्टिव रीजन्स में काम करता रहे और एम्पलीफायर पूरा Circuit आपका एम्पलीफायर की तरह काम करता रहे। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, हमें ये पता है कि जो बीजेटी है, हाई फ्रीक्वेंसी और लो फ्रीक्वेंसी एनालिसिस, तो बीजेटी अगर आप बहुत हाई फ्रीक्वेंसीज अप्लाई करते हो तो बीजेपी, जो बीजेटी है इसका एक इनपुट कैपेसिटेंस आपको ज़रूर दिखेगा।
वो इनपुट कैपेसिटेंस आपका इस C1 के साथ एडिटिव नेचर का होगा। इसका मतलब अब ये जो C1 है, ठीक है, वो C1 अब C1 ना रह के C1 dash हो जाएगा और C1 dash की वैल्यू होगी इस कैपेसिटर की वैल्यू C1 plus इस BJT का अपना internal capacitance just because of the very high frequency passing through this circuits. तो ये हो जाएगा C1 plus C in. यही सबसे बड़ी समस्या थी क्योंकि जो C1 और C2 value है उस पर हमारी फ्रीक्वेंसी डिपेंड करती थी और C1 और C2 value constant नहीं रह पाती थी। BJT high frequencies पे काम करता था, इसकी वजह से उसका कुछ इंटरनल, अ, इनपुट कैपेसिटेंस और आउटपुट कैपेसिटेंस होता था जो इनके साथ ऐड हो सकता था। अब बात करते हैं C2 की। BJT है तो BJT में डेफिनेटली आपका क्या है, इनपुट कैपेसिटेंस भी होता है और एक आउटपुट कैपेसिटेंस भी होता है जब उसमें बहुत हाई फ्रीक्वेंसी पास हो। वो आउटपुट कैपेसिटेंस इस C2 के साथ एडिटिव नेचर में होगा, यानी अब जो C2 है वो आपका C2 dash बन जाएगा और वो होगा C2 plus C out. इसका मतलब ये हुआ कि जो आपका C1 है और जो C2 है वो फिक्स नहीं है, वो फिक्स नहीं है। अगर वो फिक्स नहीं है तो आपकी आउटपुट जो वोल्टेज है, आउटपुट जो फ्रीक्वेंसी है वो भी फिक्स नहीं होगी। इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए छोटी सी ट्रिक हमने यूज़ की और वो ट्रिक क्या थी कि हमने एक एडिशनल कैपेसिटर यूज़ कर लिया, वो आपका इस L के साथ सीरीज़ में कनेक्ट कर दिया और जो C3 है, C3 की वैल्यू को हमने बहुत छोटा रखा, बहुत छोटा, यानी अगर ये C3 बहुत छोटा है तो वन अपॉन सी थ्री क्या होगा, बहुत बड़ा होगा। तो वन अपॉन सी थ्री की वैल्यू क्या होगी, it is very very large compare to one, ठीक है। तो इस छोटी सी वैल्यू को हमने यहाँ कनेक्ट कर दिया। अब इसको जब मैं कनेक्ट करूँगा तो डेफिनेटली एक्स टू एक्स, अ, ये क्या हो जाएगा, X one X two X three, right, और एक्स फोर, ये सारा जीरो हो जाएगा as per the, uh, L C oscillators condition. तो सारे के सारे रिएक्टिव इम्पीडेंस का सम आपका जीरो हो जाएगा। अगर ये जीरो होगा तो क्या होगा, ऑलरेडी एफ नॉट का एक्सप्रेशन कोलपिट्स में ऑलरेडी निकाल चुके हैं, उसमें आपका plus one upon C three भी फैक्टर ऐड हो जाएगा। अगर सी थ्री आपका बहुत छोटा है, ठीक है, तो वन अपॉन सी थ्री क्या होगा, बहुत बड़ा हो जाएगा। तो ये अगर बहुत बड़ा होगा तो ये जो दो फैक्टर्स हैं ये मीनिंगलेस हो जाएंगे, राइट। तो जब अब आपकी आउटपुट फ्रीक्वेंसी अप्रोक्सीमेटली किसके बराबर होगी, two pi under the root one upon L into C three, right. तो ये आपका एक्सप्रेशन बन जाएगा। अब आपकी जो रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी है या जो आउटपुट फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेटर है वो फ्रीक्वेंसी सी थ्री पे डिपेंड करती है, ना कि सी वन और सी टू पे डिपेंड करती है। सी वन और सी टू का कनेक्शन किसी तरीके से एम्पलीफायर्स के साथ है, राइट, लेकिन सी थ्री का कनेक्शन एम्पलीफायर्स के साथ डायरेक्ट नहीं है। तो इसका मतलब बीजेटी हाई फ्रीक्वेंसीज पे इनपुट और आउटपुट कैपेसिटेंस शो करेगा, उन कैपेसिटेंस वैल्यूज़ का सी थ्री के ऊपर कोई भी असर नहीं पड़ेगा। और जो आउटपुट फ्रीक्वेंसी है अब वो आपकी एल और सी थ्री पे डिपेंड करती है, ना कि सी वन और सी टू पे। इसी तरीके से हम कह सकते हैं कि जो Clapp Oscillator है उसमें जो आउटपुट फ्रीक्वेंसी है वो बहुत ज़्यादा स्टेबल है। तो फ्रीक्वेंसी स्टेबिलिटी बेटर है, इसीलिए हम कोलपिट्स ऑसिलेटर की बजाय Clapp Oscillators को स्टडी करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको अच्छे से समझ आया होगा। अगर आपको मेरे लेक्चर्स पसंद आते हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल्स को आप सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स में इसे ज़रूर शेयर करें। This is the end of the video. Thank you so much for watching this video.